हेलो फ्रेंड्स, ये ब्रेड के स्लाइसेस देख के आप समझ गए होंगे कि रेसिपी किसकी होने वाली है। अक्सर हम लोग जब ब्रेड यूज़ करते हैं किसी भी रेसिपी के लिए तो साइज़ जो है इसको हम कट कर लेते हैं और इस साइज़ का हम लोग एक ही काम करते हैं, ब्रेड क्रम्स बना के रख लेते हैं। पर इसके अलावा भी बहुत बढ़िया रेसिपी इससे बनते हैं। अगर आपको भूख लग रही हो, कुछ snacks आपको खाने का मन हो, लेकिन मेहनत बिल्कुल करने का मन ना हो, ऐसे में आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। बिल्कुल बिना मेहनत की आपका बहुत बढ़िया snacks एक तैयार होता है और ये जो snacks है इसे बच्चे भी बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। लास्ट तक देख लीजिएगा, उसके बाद अगर पसंद आता है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपकी एक लाइक से मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। तो ये देखिए किनारे जो है हमने कट करके तैयार कर ली है, आप देख सकते हैं।
अब एक कटोरी में हम लेंगे एक कप बेसन। अगर आपके पास बेसन नहीं है तो आप इसके जगह पर मैदा या गेहूँ का आटा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसमें डाल देंगे धनिया के पत्ते। इससे क्या है कि नाश्ता देखने में भी सुंदर लगता है और खाने में भी टेस्टी होता है। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे इसमें। अब इसमें डालेंगे थोड़ी सी मसाला। आधी छोटी चम्मच हमने भुना हुआ जीरा पाउडर डाला है और आधे छोटे चम्मच हमने धनिया पाउडर डाल दी है। बस इतना ही मसाला आपको डालनी है, इससे ज़्यादा नहीं डालनी है। अगर आप तीखा पसंद करते हैं तो इसमें आप चिली फ्लेक्स ज़रूर डाल सकते हैं। अब पानी डाल के हमें इसका एक गाढ़ा सा घोल तैयार करना है। घोल जो है बहुत ज़्यादा पतला आपको नहीं करनी है, तो मैं दिखाऊंगी आपको कितना ये गाढ़ा होनी चाहिए। तो ये देख सकते हैं आप, इस तरह का घोल आपका होनी चाहिए। और अब इस घोल में आपको जो ब्रेड की किनारे है उसे इस तरह से डिप करनी है, अच्छे से इसके ऊपर कोटिंग कर लेनी है। ब्रेड है इसीलिए बहुत अच्छे से सोक भी कर लेता है। तो इसी तरह से करने के बाद आपको जो है इसे हाई फ्लेम पे फ्राई कर लेनी है। अभी मैंने फ्लेम को मीडियम हाई पे कर रखा है और जैसे ही ये सारा snacks मैं इसमें डा, डाल दूंगी, उसके बाद जो है मैं फ्लेम को हाई कर दूंगी और हाई फ्लेम पे कुछ सेकंड्स बिना हाथ लगाए हम इसको ऐसे ही फ्राई होने देंगे। कुछ सेकंड्स बाद जो है हमें इसे पलटना है। इससे क्या है कि अगर आपका पैन नॉन स्टिक नहीं भी है तो भी ये बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा, बहुत ही आसानी से ये निकल जाएगा। तो ये देखिए मैं जो है अब इसे पलट रही हूँ। आप देख रहे हैं कितना बढ़िया इसमें कलर आया है और ये ना खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी होता है। आप अगर एक बार इसे बना के खा लेंगे तो आप कभी भी ब्रेड के किनारों का जो है आप ब्रेड क्रम्स नहीं बनाएंगे, आप इसी को ही ट्राई करेंगे। बच्चों को भी ये snacks बहुत पसंद आता है। सॉस के साथ आप उन्हें इसे सर्व कर सकते हैं। मैं अक्सर इस तरह से snacks बनाती हूँ और मेरे घर में सबको ये snacks बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो आप भी प्लीज़ एक बार इसे ट्राई कीजिए, क्योंकि ये जो snacks है ये एकदम बाहर से कुरकुरे लगते हैं और जब आप इसको खाएंगे तो अंदर एकदम सॉफ्ट रहता है, क्योंकि ब्रेड जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है पानी को सोख करता है, इसीलिए वो अंदर से एकदम नरम हो जाता है और ये देखने में भी प्यारे लगते हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। सिर्फ सॉस के साथ आप इसे चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं और ये इवनिंग के लिए बहुत ही एक परफेक्ट नाश्ता होता है। अगर आपको समोसा, कचौड़ी, पकौड़ी ये सब पसंद है तो आपको ये डेफिनेटली बहुत पसंद आएंगे।
तो उम्मीद करती हूँ आपको रेसिपी ज़रूर पसंद आए होंगे। अगर आज की रेसिपी आपको ज़रा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपकी एक लाइक से मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है और मैं इस तरह का काफ़ी सारे वीडियोस आपके लिए लाती रहती हूँ। सो प्लीज़ मेरे चैनल में एक बार जाके ज़रूर चेक कीजिएगा, आपको वहाँ आपकी पसंद की काफ़ी सारी recipes मिल जाएंगे। तो बातों बातों में ये देखिए नाश्ता जो है हमारा बिल्कुल तैयार हो गया है। तो चलिए इसे गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं।
तो इस नाश्ते को एक बार घर में बना के ज़रूर एंजॉय करिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी के साथ ही विदा लेते हैं आज। Good bye and take care.